नमस्कार प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। मेरा नाम है Sandeep. A very good evening to all of you. इस सेशन के अंदर दोस्तों बात करने वाले हैं हम कुछ छोटे छोटे Topics की, जैसे कि पहले बीम्स के बारे में बात करेंगे, फिर उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे गैंट्री गर्डर के बारे में, then we will talk about plate girders और उसके बाद Roof Truss. तो छोटे छोटे टॉपिक हैं, पिन पॉइंट से क्वेश्चन इनसे पूछे जाते हैं, तो हमें ये पता होना चाहिए कि ये क्वेश्चंस कहां से आ रहे हैं। सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। दोस्तों अगर आप इस YouTube channel पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि जो भी हमारे अपकमिंग सेशंस हों और अपडेट्स वो आप तक इंस्टेंटली पहुंच पाएं। इसी के लिए आप साथ ही साथ में TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हैं। TELEGRAM CHANNEL Sandeep Jyani के नाम से ही है, आपको सिंपली सर्च करना है Sandeep Jyani टेलीग्राम पे, या फिर अगर आप at the rate S S R J Y A N I अगर आप ये भी सर्च करेंगे तो भी आपको TELEGRAM CHANNEL मिल जाएगा। TELEGRAM CHANNEL भी है और ग्रुप भी है। चैनल के ऊपर सिर्फ मैं पोस्ट कर सकता हूं और ग्रुप के ऊपर आप सभी मित्र जो है आपस में डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा Facebook, Insta, इन सब सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। दोस्तों हमारे दो प्रकार के सेशन चलते हैं, Monday to Friday 9 PM YouTube के ऊपर हम पढ़ रहे हैं अभी steel design. App के ऊपर सुबह 9 बजे और 11 बजे हमारे सेशंस होते हैं, जिसके अंदर अभी हमारा सब्जेक्ट चल रहा है आरसीसी। आरसीसी इस वीक कंप्लीट हो जाएगा। अभी इसके अंदर शियर, टॉर्जन यहाँ तक के चैप्टर्स जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। Building material, surveying, soil mechanics, foundation engineering, theory of structure, concrete technology, ये सब हो गए हैं। इस वीक आरसीसी भी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट्स जो हैं वो हमारे स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको ऐप के ऊपर जाके ये कोर्स दिखेगा, pre to main civil engineering. इस पे जाके आप अगर जब परचेज ऑप्शन पे जाएंगे तो कोड पूछेगा आपसे, तो NEWSTART आप यूज कर सकते हैं, जिससे आपको 10% इंस्टेंट ऑफ भी मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हमारे आज के इस सेशन को। बीम्स की बात करें अगर तो दोस्तों बीम जो होता है वो एक ऐसा कंपोनेंट है। अब बीम को कहां कहां पढ़ते हैं हम? बीम को हम पढ़ते हैं आरसीसी के अंदर, लेकिन आरसीसी में जो बीम हम पढ़ते हैं वो कौन सी बीम होती है? आरसीसी में बीम होती है कंक्रीट प्लस स्टील वाली। कंक्रीट होता है और उसके बीच में जो सरिया इस्तेमाल हम करते हैं वो होता है, तो concrete plus steel heterogeneous mixture हो गया आपके पास यहाँ, वो बीम पढ़ते हैं हम वहां। यहाँ पे बात कर रहे हैं हम ऐसी बीम की जो कि स्टील से बनी हुई है, स्टील के स्ट्रक्चर्स की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। तो जो भी हमारी बीम होती है उस बीम के अंदर अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, उस बीम के अंदर अगर आप देखेंगे तो बीम पर लोडिंग किस प्रकार से लगती है, बीम के ऊपर लोड जो है वो किस प्रकार से लगेगा। बीम के ऊपर लोड, ये इसकी लेंथ थी या लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस थी, इस लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस के परपेंडिकुलर मतलब ट्रांसवर्स डायरेक्शन के ऊपर लोड लगता है। तो बीम एक ऐसा स्ट्रक्चरल मेंबर है which is subjected to transverse load, longitudinal direction के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इस पे लोड लगता है। आपने बचपन में स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में एक फॉर्मूला पढ़ा था, M by I is equal to sigma by Y equals to E by R. M by I equals to sigma by Y equals to E by R. जब किसी बीम के ऊपर प्योर बेंडिंग होती है, जब किसी बीम के ऊपर प्योर बेंडिंग होती है तो प्योर बेंडिंग के केस में हम कहते हैं कि इसके ऊपर एक ऐसा बेंडिंग मोमेंट लगा जो through out its length constant है। उस केस में फ्लेक्सुरल फार्मूला, बेंडिंग फार्मूला हमारे पास आता है M by I equals to sigma by Y equals to E by R, जहां पर एम है इसका मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस या फिर बेंडिंग मोमेंट के इक्वल हम इसको कर देते हैं। आई है न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया। इस बीम के किसी भी क्रॉस सेक्शन पे आप जाएंगे, क्रॉस सेक्शन पे जाके देखेंगे न्यूट्रल एक्सिस, इस न्यूट्रल एक्सिस के about moment of inertia. Sigma है बेंडिंग स्ट्रेस, इस बेंडिंग की वजह से जो इसके ऊपर स्ट्रेस आएगा तो वो बेंडिंग स्ट्रेस आ जाता है। नेक्स्ट आता है वाई, वाई होता है न्यूट्रल न्यूट्रल एक्सिस से कितने डिस्टेंस के ऊपर आप बेंडिंग स्ट्रेस कैलकुलेट कर रहे हैं। E Young's modulus of elasticity of this material, R जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये बीम डिफ्लेक्ट होने के बाद अब ये कितना रेडियस ऑफ कर्वेचर बना रही है तो ये आर कहलाता है। स्मॉल are होता है अगर हमने सर्कुलर क्रॉस सेक्शन की कोई बार ली है, अगर हमने सर्कुलर क्रॉस सेक्शन की कोई बार कंसीडर की, उसकी बेंडिंग को जब पढ़ रहे हैं तो स्मॉल are हम उसके डिस्टेंस को कहते हैं, जबकि यहाँ कैपिटल आर मतलब इसने जो शेप ली है, जिस आर्क की शेप में ये गई है, उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है। ठीक है, आगे बढ़े तो ये इससे रिलेटेड बेसिक सी बात है। अब ज्यादातर पोर्शन जो बेंडिंग स्ट्रेसेस से रिलेटेड होता है, अब चाहे अगर हम चाहे तो इसको steel design में पढ़ लें, या जब स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के अंदर प्योर बेंडिंग वो पूरा का पूरा चैप्टर ही है, वहीं पे हम इसको डिस्कस करते हैं। तो ये फ्लेक्सुरल फार्मूला या बेंडिंग इक्वेशन जो हमारी है, इस बेंडिंग इक्वेशन से रिलेटेड पार्ट जो है वो वहीं पर डिस्कस होता है। यहाँ पे हम बस आपको रिलेट करके बता रहे हैं क्योंकि स्टील की बीम है, होमोजीनस बीम है, प्योर बेंडिंग का केस यहाँ पे हम कंसीडर कर रहे हैं, तो इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे। आरसीसी के अंदर हम बेंडिंग के लिए क्या यूज करते हैं, आरसीसी के लिए हम यूज करते हैं अलग अलग methods, WSM, limit state method, फिर उसके बाद उसके अंदर bending compression, bending tension, concrete compression में अच्छा है, स्टील टेंशन में अच्छा है, फिर उसको हम उस तरीके से आरसीसी के तरीके से डिजाइन करते हैं। यहाँ पे हम स्टील के पॉइंट ऑफ व्यू से ही बात कर रहे हैं। अब अगर कोई ऐसी बीम है आपके पास जिस बीम का टॉप वाला फ्लेंज, ये फ्लेंज, ये फ्लेंज, बीच में वेब, ऊपर और नीचे वाले पोर्शन को बोलते हैं फ्लेंज, बीच में जो है इसे बोलते हैं वेब। अगर इस बेंडिंग इक्वेशन को भी आप देखेंगे तो इस बेंडिंग इक्वेशन से आपको देखने को क्या मिलता है, इस बेंडिंग इक्वेशन से आपको देखने को ये मिलेगा।
कि अगर मैंने कोई I section consider किया, इस I section के ऊपर अगर बेंडिंग स्ट्रेस मैं कैलकुलेट करूं, बेंडिंग स्ट्रेस मतलब m by I is equal to sigma by Y equals to E by R. यहां से आप देखेंगे कि अगर बेंडिंग स्ट्रेस है तो बेंडिंग स्ट्रेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, bending stress is directly proportional to Y. तो न्यूट्रल एक्सिस से जितनी दूरी पे आप जाएंगे तो बेंडिंग स्ट्रेस बढ़ता चला जाएगा, न्यूट्रल एक्सिस से जितनी दूरी पे आप जाएंगे तो बेंडिंग स्ट्रेस बढ़ता चला जाएगा। इसे आप इस नजर से भी देख सकते हैं कि sigma B is equal to M by I into Y. अगर for a given moment of resistance या for a given bending moment given cross sectional given cross section, तो m और I constant रहेंगे, it mean sigma B is directly proportional to Y। इसका मतलब न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर जैसे जैसे जाएंगे तो बेंडिंग स्ट्रेसेस बढ़ेंगे, न्यूट्रल एक्सिस से नीचे जाएंगे तो इस डायरेक्शन में बढ़ेंगे। हमें ये देखने को मिला कि बेंडिंग स्ट्रेस जो मैक्सिमम होगा वो बेंडिंग स्ट्रेस मैक्सिमम कहां पे होगा, वो इस टॉप मोस्ट फाइबर पे होगा, यानी कि फ्लेंज के ऊपर होगा। इसका मतलब जब भी फ्लेंज को डिजाइन करना है तो फ्लेंज को किसके लिए डिजाइन करेंगे, बेंडिंग के लिए डिजाइन करेंगे, क्योंकि बेंडिंग स्ट्रेस कहां पे मैक्सिमम आ रहा है, यहीं पे मैक्सिमम आ रहा है। बेंडिंग स्ट्रेसेस कहां मैक्सिमम आ रहे हैं, फ्लेंज पे आ रहे हैं। तो हम नहीं चाहेंगे कि हमारी बीम का फ्लेंज फेल हो जाए, तो फ्लेंज को डिजाइन करेंगे बेंडिंग स्ट्रेसेस के लिए। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, क्या क्वेश्चन पूछता है, अगर हम शियर स्ट्रेस की बात करें तो शियर स्ट्रेस का फॉर्मूला जो प्राइमरी शियर स्ट्रेस होता है उसकी अगर हम बात करें तो F A Y bar upon I B होता है। बाकी सारे फैक्टर्स अगर कांस्टेंट रहे तो shear stress is inversely proportional to width of the section. हमें पता है कि जब भी शियर स्ट्रेस डायग्राम बनाते हैं तो शियर स्ट्रेस के डायग्राम पे टॉप पे जीरो, बॉटम के ऊपर शियर स्ट्रेस जीरो होता है। पैराबॉलिक डायग्राम चलेगा, जहां पर विड्थ ज्यादा वहां शियर स्ट्रेस कम, जहां पर विड्थ कम वहां शियर स्ट्रेस ज्यादा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यहां पे आपको सेक्शन की विड्थ ज्यादा दिख रही है, जब विड्थ ज्यादा है तो शियर स्ट्रेस कम आएगा यहाँ पे, तो यहाँ पैराबॉलिक वेरिएशन और शियर स्ट्रेस कम। जैसे ही यहां से फ्लेंज से वेब में आए तो विड्थ रिड्यूस हो गई, विड्थ रिड्यूस हो गई तो स्ट्रेस बढ़ गया, फिर पैराबॉलिक चला। फिर यहां आने पर जैसे जैसे नीचे आए, यहां आने पर विड्थ फिर से इंक्रीज हो गई, विड्थ इंक्रीज हुई तो शियर स्ट्रेस रिड्यूस हो गया, और कुछ इस प्रकार का डायग्राम देखने को मिला। इसका मतलब हमें मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कहां देखने को मिलता है, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस देखने को मिलता है हमें इस वेब वाले पोर्शन में। तो वेब को किसके लिए डिजाइन करते हैं, शियर के लिए डिजाइन करते हैं। वेब को हम हमेशा किसके लिए डिजाइन करते हैं, शियर के लिए डिजाइन करते हैं। ये बात आपको समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। तो ये इतनी सी चीज याद रखिएगा। हालांकि जैसे जैसे आप चैप्टर्स पढ़ेंगे, बेंडिंग इक्वेशन वाला चैप्टर आप पढ़ लेंगे तो ये चीज इजीली याद रह जाएगी, शियर स्ट्रेस वाला पढ़ लेंगे ये चीज इजीली याद रह जाएगी। दोनों भी नहीं पढ़े हैं तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि किस तरीके से वेरिएशन होता है। तो ये याद रखना, डायरेक्टली अपने आप में एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। Web is design for shear, flange is design for bending.
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात आती है laterally supported and unsupported beam. Laterally support किया गया या नहीं, ऊपर वाला फ्लेंज यानी कि कंप्रेशन फ्लेंज, नीचे वाला टेंशन के अंदर अगर आई, I section वाली बीम इस तरीके से बेंड होगी तो ऊपर वाले फाइबर्स कंप्रेशन में आएंगे, नीचे वाले टेंशन में आएंगे, नीचे वाले खिंच जाएंगे। तो अगर कंप्रेशन फ्लेंज, ऊपर वाला फ्लेंज आपकी स्लैब के साथ में कास्ट नहीं किया हुआ है या इसके अंदर एम्बेडेड नहीं है, इसके साथ लेटरली सपोर्ट नहीं किया गया है, तो इसे बोलेंगे लेटरली अनसपोर्टेड बीम। अगर आपने स्लैब कास्ट करते वक्त ही बीम को साथ में ही इसके एम्बेड कर दिया था तो इस टाइप की बीम को बोलेंगे कि ये लेटरली सपोर्टेड बीम है। When the compression flange of the beam is embedded in the slab, तो उसे बोलते हैं लेटरली सपोर्टेड बीम। ऑब्जेक्टिव में स्टेटमेंट फॉर्म के अंदर ही क्वेश्चन आएगा, एज it is यही स्टेटमेंट फॉर्म में क्वेश्चन आएगा कि लेटरली रिस्ट्रेन्ड बीम कौन सी है जिसका कंप्रेशन फ्लेंज स्लैब के अंदर है, जिसका अंदर नहीं है, या प्री कास्ट स्लैब अलग से इसके साथ लगाई गई, तो उसे बोलते हैं हम लेटरली अनसपोर्टेड बीम। लीलाधर जी कह रहे हैं हेलो सर, मैं नेपाल से हूँ, सेंट्रल लेवल पीएससी के एग्जाम में सिलेक्शन हो चुका है एज अ सिविल इंजीनियर, आपके वीडियो से बहुत हेल्प लिया और मिस you sir. हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, ये आपका बड़प्पन है कि आप किसी और को अपनी मेहनत का क्रेडिट दे रहे हैं। आपने मेहनत की है तो आपको उसका फल मिला। आपको और आपके परिवार को बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी तरफ से। ये आपके करियर का पहला कदम था, इससे आगे और भी हमें बढ़ना है, यहीं पे बैठ नहीं जाना है, फैल नहीं जाना है, एकदम निश्चिंत नहीं हो जाना है कि लाइफ is sorted now. हाँ, एक सेटिस्फेक्शन लेना है, एंजॉय करना है इस मोमेंट को, लेकिन आगे बढ़ते रहना है। All the very best. और बाकी जो आपके मित्र हैं वो कभी नेपाल घूमने आए या आप कभी यहाँ पे आए तो उन्हें ज़रूर पार्टी दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आगे। बीम्स के अंदर नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपसे क्या पूछता है। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ध्यान से सुन लो। ऐसा मान लो कल है पेपर और आज पेपर बताया जा रहा है कि क्या क्या एग्जाम में पूछता है या क्या एग्जाम में आने वाला है, उस कंसंट्रेशन के साथ सुनो। बीम जो होती है, बीम को जब हम डिज़ाइन करते हैं या उसके अंदर स्ट्रेस आएगा तो स्ट्रेस कौन बियर करेगा, इस बात के लिए हम कैसे सोचते हैं। वेब क्या करता है, शीयर लेता है, तो web is design for shear. Web shear लेगा तो वैसे तो वेब ये वाला पोर्शन है, लेकिन डिजाइन करते वक्त हम ये मान लेंगे कि ये पूरा पोर्शन वेब जो है वो इतना एक्ट कर रहा है। वेब कैसे एक्ट कर रहा है, वेब ऐसे एक्ट कर रहा है जैसे ये पूरी डेप्थ में मौजूद है।
तो वेब का कौन सा एरिया कंसीडर करते हैं हम स्ट्रेस कैलकुलेशन के लिए, कितना उसके ऊपर फोर्स आया अपॉन एरिया। एरिया कौन सा, ये आपके पास यहाँ पर थिकनेस ऑफ द वेब थी, तो थिकनेस ऑफ वेब को पूरी entire depth of the beam से मल्टीप्लाई कर देंगे हम, तो हमारे पास एरिया आ जाएगा। डन, समझ में आ गया। ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है। In the design of beam we assume that the depth of web is resisting shear is taken as overall depth of the beam. Objective में हो सकता है डायग्राम बना के दे दे, आपको ये बोल दे कि दिस इज स्मॉल डी, फिर यहाँ पे बोल देगा कि ये आपके पास थिकनेस ऑफ फ्लेंज है, ये यहाँ पर थिकनेस ऑफ फ्लेंज है। तो आपसे ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन में ऑप्शन दे देगा कि while designing the web for shear the depth considered is small d, small d plus T F, या फिर T F plus T F plus small d, या फिर टोटल डी। तो वैसे तो D plus T F plus T F भी हो जाएगा आंसर हमारा। टोटल डेप्थ याद रखना है आपको। उसके बाद बात आती है statement based question. Statement based question ऐसे आएंगे कि वेब बकलिंग क्या है, वेब क्रिपलिंग क्या है। तो वेब बकलिंग तब अकर होगी जब किसी बीम के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड लग गया। तो बीम पे बहुत ज़्यादा लोड लगने के कारण ये जो बीम का वेब था, ये वेब ऐसे बकल कर जाएगा, ये बीम का वेब जो है ये ऐसे बकल कर जाएगा, तो इसे बोल देते हैं वेब बकलिंग। इसकी ये जो ट्रांसवर्स एक्सिस थी, लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस कौन सी हो गई, अगर आप इस I section को ऐसे देखते हैं इनटू द प्लेन, ऐसे लेंथ के अलोंग ऐसे देखते, तो लेंथ के अलोंग जो एक्सिस थी वो तो लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस हो गई इसकी। अब अगर आप ये देख रहे हैं इसकी ट्रांसवर्स एक्सिस, ये लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस, ये ट्रांसवर्स, तो ट्रांसवर्स एक्सिस से लेटरली ये ऐसे मूव कर जाए तो इसे बोलते हैं कि ये क्या हो रहा है, वेब बकल कर रहा है। वेब क्या कर गया, बकल कर गया। So it occurs due to diagonal compression in the web और concentrated load which is produced due to shear force in web. Web buckling occurs between the toe of fillet weld. यहाँ पे जो भी आपके पास वेल्ड कर दिया अगर आपने, कई बार ये होता है जब हमें बड़े स्ट्रक्चर्स बनाने होते हैं तो जो मार्केट में अवेलेबल आई सेक्शंस हैं, मार्केट में अवेलेबल सेक्शंस जो हैं वो सफिशिएंट नहीं होते हैं उतने लोड को कैरी करने के लिए, इसीलिए हम क्या कर देते हैं, हम बिल्ट अप सेक्शन बनाते हैं, हम Plate Girders बनाते हैं ताकि हमारे डायमेंशन के अकॉर्डिंग हम हमारी बीम बना पाएं। जब वो बनाना चाहते हैं हम, तो उस केस में ये नीचे वाली प्लेट को इस वेब वाली प्लेट से वेल्ड करना पड़ेगा। तो अगर यहाँ तक ये वेल्डेड है, ऊपर भी यहाँ से वेल्डेड है, तो इनके बीच का डिस्टेंस जो है यहाँ पे वेब बकलिंग अकर होगी। नेक्स्ट आते हैं वेब क्रिपलिंग के ऊपर। वेब क्रिपल कर जाएगा। क्रिपल कर जाने का मतलब कि जैसे ये आपके पास एक I section था, तो इस I section के अंदर यहीं पे जहां कंसंट्रेटेड लोड लगेंगे, एकदम कोई एक पॉइंट के ऊपर ही लोड लग रहा है, तो उस पर्टिकुलर लोकेशन से एकदम से ये ऐसे क्रिपल कर जाएगा। इसे क्या बोल देंगे कि वेब क्रिपलिंग बोलेंगे। तो वेब क्रिपलिंग के अंदर कुछ इस प्रकार का इफेक्ट आपको दिखेगा, जहां कंसंट्रेटेड लोड लगेंगे, फ्लेंज के पास ही ये वाला वेब का पोर्शन आपका ऐसे फोल्ड कर जाएगा।
Web near the portion of stress concentration tends to fold over the flange is called as web crippling. Flange के साथ ही यहां पर वेब फोल्ड हो जाएगा, तो इसको बोलते हैं वेब क्रिपल कर गया। तो वेब बकलिंग के अंदर तो पूरा तो पूरा का पूरा ये जो आपका वेब था ये ऐसे बकल करेगा, क्रिपलिंग में इस तरीके से ये फोल्ड कर जाएगा, क्रिपलिंग में इस प्रकार से ये फोल्ड कर जाएगा, तो इसे क्या बोलते हैं, वेब क्रिपलिंग बोलते हैं। ये छोटा सा टॉपिक, जो बीम्स हैं इनसे रिलेटेड ये ये क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, बेंडिंग इक्वेशन से रिलेटेड, लेटरली सपोर्टेड अनसपोर्टेड से रिलेटेड, ओवरऑल डेप्थ से रिलेटेड, वेब बकलिंग क्या है और वेब क्रिपलिंग क्या है, इनसे रिलेटेड स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस। इनमें बस आपको ये याद रखना है, वेब बकलिंग के अंदर तो ये पूरा का पूरा वेब ऐसे बकल करेगा, लेटरल एक्सिस से दूर चला जाएगा। वेब क्रिपलिंग की अगर मैं बात करूं तो वेब क्रिपलिंग के अंदर वेब क्रिपलिंग के अंदर ये फोल्ड कर जाएगा, यहां पर वेब फोल्ड कर जाएगा फ्लेंज के साथ में ही। स्ट्रेस कंसंट्रेशन एक जगह पे जब आ जाता है तो उसके कारण ये होता है। नेक्स्ट आते हैं गैंट्री गर्डर के ऊपर। जो भी इंडस्ट्रीज होती हैं, फैक्ट्रीज होती हैं, जहां पे हैवी लोड को एक जगह से दूसरी जगह कैरी करना है, तो वहां पे अगर आप बहुत सारे लोग लगा देंगे, बहुत सारा सामान उठाना है, डेली इस पर्टिकुलर लोकेशन से वहां पे जाना है, यहाँ पर मान लीजिए रॉ मटेरियल आ रहा था, वहां पे कोई मशीन वर्क कर रही है, तो अब ये इतना सारा हैवी लोड बार बार कौन उठाएगा? अगर आप लोग लगा देंगे तो फिर क्या होगा, मल्टीपल पीपल, अननेसेसरी आदमी परेशान होगा, तो मशीन्स का क्या फायदा हुआ फिर। तो हम हैवी लोड्स जो भी होते हैं, हैवी लोड्स को इनके थ्रू लिफ्ट कर सकते हैं। अब इसके अंदर जो पोर्शन होते हैं गैंट्री गर्डर के अंदर अगर हम बात करें तो एक आपके पास यहाँ पर रेल लगी होती है, इस तरीके से अगर देखेंगे आप लेंथ की डायरेक्शन में तो यहाँ पर रेल लगी हुई होती है। इसके अंदर भी आप देखेंगे तो ये आपको यहाँ पर एक रेल दिख रही है, इस रेल के ऊपर ये पूरा का पूरा ब्रिज ऐसे मूव करता है, इस रेल के ऊपर ये पूरा का पूरा ब्रिज ऐसे इस तरफ जाएगा, फिर इस तरफ से वापस आएगा। सिमिलरली यहाँ पे भी ये उस तरफ जाएगा, वापस आएगा। इसके ऊपर यहाँ पर पुली का अरेंजमेंट या फिर यहाँ पे एक क्रैब लगा होगा, क्रैब मतलब एक छोटी सी ट्रॉली कह लीजिए आप, यहाँ पर वो लगी हुई होगी, तो वो इस डायरेक्शन में ऐसे मूव करेगी। तो ओवरऑल मूवमेंट्स कैसे हो रहे हैं, पूरा का पूरा आपका ब्रिज ऐसे इस रेल के ऊपर मूव कर रहा है। यहाँ पर जो रेल लगी हुई है इसमें आपको बेटर क्लियरली ये दिख जाएगी, जो ब्लू कलर से दिख रही है यहाँ पे, तो इसके ऊपर मूवमेंट होगी। यहाँ पर रोलर्स लगे हुए हैं, व्हील्स लगे हुए हैं, जिनके कारण इससे ये ऐसे मूव कर रहे हैं और इस ब्रिज के अलोंग इस तरीके से लोड मूव करेगा। तो ये गैंट्री गर्डर होती है। तो गैंट्री गर्डर के ऊपर कौन कौन से लोड लगते हैं? पहला तो ग्रेविटी, पहला तो ग्रेविटी लोड, वेट जो हो गया यहाँ पे आपके पास, इसके कारण dead load plus live load plus weight of the crane truss plus weight of the trolley etcetera. तो पूरा इन मेंबर्स का डेड लोड, ये आपके पास ट्रॉली या जो क्रैब है इसका डेड लोड, इसके नीचे हुक सस्पेंडेड है जो, इसके ऊपर कोई लोड है तो उसका लोड, तो ये सारा लोड जो है ग्रेविटी के कारण आ जाएगा। उसके बाद दूसरे प्रकार का जो लोड लगता है वो कौन सा लोड लगता है? Next type of load is lateral load. Next type of load is Next type of load is lateral load. Lateral load कौन सा है? इसे हम बोल रहे हैं लेटरल डायरेक्शन, इसे हम बोल रहे हैं लेंथ की डायरेक्शन। ये पूरा का पूरा जो असेंबली है वो ऐसे मूव करेगा, ये जो रेल्स आपको दिखाई दे रही है इन रेल्स के ऊपर मूव करेगा। तो ये लेंथ वाली डायरेक्शन कह रहे हैं हम, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन, ये लेटरल डायरेक्शन हो गई। तो लेटरल डायरेक्शन में जब ये ट्रॉली या क्रैब चलेगा रुकेगा, चलेगा रुकेगा, तो उसके कारण एडिशनल लोड लगेगा ना आपका यहाँ पर। तो लेटरल लोड, जब ये क्रैब एकदम से स्टार्ट होगा एकदम से रुकेगा, तो इसके कारण लोड आ रहा है। फिर बात करते हैं लॉन्गिट्यूडिनल लोड की। लॉन्गिट्यूडिनल लोड का मतलब कि ये आपकी पूरी की पूरी जो क्रेन है ये जब चलेगी, ये इधर जाएगी रुकेगी, इधर जाएगी, तो ऐसे लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में जब ये पूरी की पूरी येलो कलर वाली क्रेन मूव करेगी तो इसके कारण जो लोड लगेगा तो वो कहेंगे हम लॉन्गिट्यूडिनल लोड। तो एक तो ओवरऑल वेट हो गया, एक इसके चलने की वजह से रुकने की वजह से, स्टार्टिंग स्टॉपिंग इसकी वजह से, एक इसके चलने की वजह से रुकने की वजह से जो लोड लगते हैं, तो ये लोड लग रहे हैं। अब इन तीनों लोड्स की अगर मैं डायरेक्शन की बात करूं तो ग्रेविटी लोड कहां लगेगा? डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ग्रेविटी लोड डाउनवर्ड डायरेक्शन में। लेटरल लोड कहां लग रहा है? लेटरल लोड इस डायरेक्शन में लग रहा है। लॉन्गिट्यूडिनल लोड कहां लग रहा है? इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो तीनों के तीनों लोड जो हैं वो क्या है, एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर चल रहे हैं। तीनों के तीनों लोड एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं। These three loads are mutually perpendicular to each other. अब इनके लिए हम क्या करते हैं, जब भी आप हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लोड को साइमल्टेनियसली अप्लाई कर रहे हैं और कंसीडर कर रहे हैं, तो उस केस में जो भी लोड आप कंसीडर करते हैं उनको 10% से आप बढ़ा करके मान लेते हैं कि 10% ज्यादा इंपैक्ट हो रहा है उनका, 10% से इंक्रीज कर लेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या क्या आते हैं? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ सकते हैं, what are the various types of load that are considered in gantry girder. तो गैंट्री गर्डर में पहला ग्रेविटी, दूसरा लेटरल लोड इस ट्रॉली या क्रैब की वजह से, और तीसरा लॉन्गिट्यूडिनल लेंथ की डायरेक्शन में जब इस रेल के ऊपर ये क्रेन ब्रिज मूव करेगा तो उसकी वजह से जो लोड लगते हैं। अब जो फैक्टर कंसीडर करने हैं आपको, एक तो हो गया कि टोटल डेड लोड कितना है, तो वो ग्रेविटी लोड लग रहा है। अब हम ये कहेंगे कि वो इम्पैक्ट एकदम से इसके चलने की वजह से रुकने की वजह से कितना लोड कंसीडर करें हम, एकदम से इसके चलने की वजह से रुकने की वजह से कितना लोड कंसीडर करें हम। तो जब इसकी बात करें, इस इंपैक्ट की बात करें, तो एडिशनल इंपैक्ट लोड कितना कंसीडर करें। अगर इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड क्रेन है, अगर इलेक्ट्रिकली, अगर इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड क्रेन है, ईओसी इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड क्रेन के केस में आप 25% इंक्रीज कर लेंगे, जितना डेड लोड आ रहा था वर्टिकल डायरेक्शन में, इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड क्रेन अगर आप यूज कर रहे हैं तो 25% आप इंक्रीज कर लीजिए। अगर मैनुअली ऑपरेटेड है तो मैनुअल जब आप ऑपरेट करेंगे उसको तो इतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं आएगा, मैनुअली जब आप ऑपरेट करेंगे तो इतना इंपैक्ट नहीं आएगा, तो 10% कंसीडर कर लेते हैं। 10% of the maximum static wheel load, जितना भी लोड यहाँ पे आ रहा था उसको 10% इंक्रीज कर लेंगे। अगर इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड थी तो जितना लोड यहाँ पे आ रहा था उसका 25% इंक्रीज करके मानेंगे। ऑब्जेक्टिव में एज इट इज स्टेटमेंट आएंगे, the impact factor considered for vertical loading in case of electrically operated crane is 25%। या फिर आपको ये देगा in a gantry girder the maximum static load to be to be used या to be lifted is equal to let's say 100 ton. 100 ton ज्यादा हो गया, चलो 5 टन बोल देते हैं, 5 टन यूज किया। Find out the net load to be considered for design in case of electrically operated crane. बताएं आंसर। 5 टन का लोड कैरी करना है, स्टैटिक व्हील लोड 5 टन का दे रखा है, तो आप 5 टन में 25% इंक्रीज कर देंगे, 5 टन में 25% इंक्रीज कर देंगे, 25% इंक्रीज कर देंगे 5 टन में। तो इस तरीके का छोटा सा न्यूमेरिकल भी पूछ सकता है आपसे। मैनुअली ऑपरेटेड है तो 10% इंक्रीज करेंगे, 6.25 आ जाएगा आंसर हमारा, 25% इंक्रीज करेंगे तो। उसके बाद नेक्स्ट केस है horizontal force transverse to the rail. Excuse me, ये लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन, इसमें नहीं समझ में आ रहा तो इसमें समझ लीजिए। ये वाली डायरेक्शन आपकी कौन सी, लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन। लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन के परपेंडिकुलर, अर्थात ये वाली डायरेक्शन हो गई ट्रांसवर्स। तो ट्रांसवर्स डायरेक्शन में बात कर रहे हैं हम। ट्रांसवर्स डायरेक्शन के अंदर horizontal force transverse to the rail, rail कौन सी, ये वाली रेल, ये जो रेल चल रही है इनकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो ये रेल हो गई। इस रेल के ट्रांसवर्स डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल। अगर इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है तो उस केस में ten percent, ten percent of the weight of trolley and weight lifted. अब क्योंकि आप यहाँ पे क्या कंसीडर कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टल फोर्स। हॉरिजॉन्टल फोर्स किसकी, इसकी वजह से ही तो आ रही है ना, वो जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लोड के इंक्रीमेंट्स हैं वो किसकी वजह से, इसकी वजह से ही तो है। तो अब इसका कितना लोड है, ये जो ट्रॉली या क्रैब जो है इसके ऊपर कितना लोड है उसका 10% इंक्रीज कर देंगे। So 10% of the weight of trolley and weight lifted, उस ट्रॉली के अंदर जो वेट है या ट्रॉली के नीचे जो हुक लगा हुआ है इस पे जो वेट है, तो इनकी वजह से जो टोटल लोड बन रहा है उसको इंक्रीज कर देंगे 10% अगर इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है, 5% अगर मैनुअली ऑपरेटेड है तो। नेक्स्ट आता है horizontal force along the rail, horizontal force along the rail. तो जब ये रेल पूरी की पूरी, ये ऐसे आपका ब्रिज पूरा मूव करेगा जब, तो इस तरफ से जब ऐसे चलेगा, रुकेगा, चलेगा, रुकेगा, तो जो भी टोटल लोड आ रहा था इसके व्हील्स के ऊपर उसका स्टैटिक मतलब जब रुका हुआ था तब जो टोटल लोड था उसका आप इंक्रीज कर दिए दीजिए 5%, उसका 5% आप इंक्रीज कर दीजिए। तो ये एडिशनल लोड कंसीडर करेंगे, या फिर ये कह लीजिए कि उस इंपैक्ट की वजह से आप कितना एडिशनल लोडिंग मानेंगे। एज it is exam में क्वेश्चन आते हैं। अब तक जो सवाल पूछे गए हैं वो तो पूछे गए हैं एज it is. आने वाले समय में ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे कि अगर आपके पास क्रैब प्लस ट्रॉली जो है और इसके नीचे हुक जो लगा हुआ है, इसका ओवरऑल वेट अगर आता है आपके पास 2 kilo newton, then find out the horizontal force transverse to the rail for electrically operated crane, तो 10% इंक्रीज करके बता देंगे। डन, आगे चलें। परमिसिबल डिफ्लेक्शन कितना अलाउड है गेंट्री गर्डर के लिए, वो जब लोड आएगा उसके ऊपर तो वो कितना डिफ्लेक्ट कर सकती हैं, तो ये परमिसिबल डिफ्लेक्शन उनकी ओरिजिनल एक्सिस के कंपैरिजन में अगर हम बात करें तो वो कितना अलाउड है। तो परमिसिबल डिफ्लेक्शन की बात करें अगर मैनुअली ऑपरेटेड क्रेन अगर है तो स्पान बाय 500, इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड अगर क्रेन है और उसकी कैपेसिटी 50 टन या 500 किलो न्यूटन, 50 टन या 500 किलो न्यूटन, तो उस केस में स्पान बाय 750। IES में क्वेश्चन आया था इससे रिलेटेड, जिसके अंदर की आपको लोड की वैल्यू दे दी गई थी, लेट्स केजी के अंदर थी शायद, तो केजी में जो वैल्यू आपको दे रखी होगी उसको कन्वर्ट करेंगे किलो न्यूटन में, फिर किलो न्यूटन में कन्वर्ट करने पे देखना है कि वो 500 से कम है या 500 किलो न्यूटन से ज्यादा है। अगर 500 किलो न्यूटन तक है तो जो क्वेश्चन में स्पान दे रखा है तो स्पान बाय 750 करना है आपको। उस क्वेश्चन में कुछ ऐसा था कि डिफ्लेक्शन जो है वो मैक्सिमम इतना आ सकता है, डिफ्लेक्शन की वैल्यू दे रखी थी, ये डेल्टा गिवन था आपको, ये पूछा था मैक्सिमम स्पान कितना हो सकता है, तो स्पान कैलकुलेट करने के लिए डिफ्लेक्शन इंटू 750 कर देंगे, डिफ्लेक्शन इंटू 750 कर देंगे। डिफ्लेक्शन की वैल्यू अगर एमएम में है तो स्पान एमएम में आ जाएगा, डिफ्लेक्शन की वैल्यू मीटर में पुट कर रहे हैं तो स्पान मीटर में आ जाएगा। बस ये चेक करना है कि 500 से कम है या 500 से ज्यादा है। अगर कम है तो स्पान बाय 750, अगर ज्यादा है तो स्पान बाय 1000 यूज करेंगे।
डन। फिर आते हैं Plate Girder के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा Plate Girder. Plate Girder जब भी स्पान बहुत ज़्यादा हो जाता है, लोड्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो इस प्रकार की बीम को बोल देते हैं गर्डर। सारी गर्डर बीम नहीं होती, नहीं सारी गर्डर बीम होती है, लेकिन हर बीम गर्डर नहीं होती, हर बीम गर्डर नहीं होता, लेकिन गर्डर जो है वो बीम है। Plate Girder क्या है? Plate Girder अगर आप इस डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखें, क्या इस डायमेंशन के बहुत बड़े बड़े डायमेंशन के गर्डर्स, या यूँ कह लीजिए कि इतने डायमेंशन के section as it is market में अवेलेबल हैं क्या? नहीं अवेलेबल हैं, तो हमें इन्हें बनाना पड़ेगा। अब हम बना सकते हैं अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग तरीके से। आपने एक यहाँ पर क्या किया, जैसे इस केस में आपको क्या दिखाई दे रहा है, इस केस में थोड़ा सा ध्यान से अगर आप देखेंगे इसमें तो आपको एक टी सेक्शन दिखाई दे रहा है, नीचे नीचे टी सेक्शन, ऊपर एक टी सेक्शन, टी सेक्शन के ऊपर एक प्लेट लगा रखी है, नीचे एक प्लेट लगा रखी है, बीच में एक वेब आ गया। ऐसे नहीं करना है तो क्या करें, एक एंगल सेक्शन यहां लगा लें, एक एंगल सेक्शन यहां लगा लें, दो एंगल सेक्शन लगाए, फिर एंगल सेक्शन के बीच में यहां भी एक एंगल सेक्शन लगाया, यहां भी एक एंगल सेक्शन लगाया, फिर ये जो चार एंगल सेक्शन लगा दिए, इन एंगल सेक्शन के बीच में एक प्लेट लगा दें यहां पे, फिर यहां से इसको जोड़ दें या वेल्ड कर दें, या तो फास्टनर यूज कर लें, बोल्ट या रिवेट, या फिर इसको वेल्ड कर दें, फिर ऊपर एक प्लेट लगा दें, नीचे एक प्लेट लगा दें, तो ऊपर वाले फ्लेंज के ऊपर एक प्लेट लगा दी, नीचे वाले फ्लेंज के ऊपर एक प्लेट लगा दी। तो इस तरीके से हम Plate Girder को फॉर्म कर सकते हैं हमारी ज़रूरत अनुसार। ऑब्जेक्टिव में ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि अगर एक Plate Girder बना रहे हैं तो एंगल में कितने छेद होंगे, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लेगा। अब दो एंगल ऐसे लगाए, फिर इन दोनों एंगल को यहाँ पे ज्वाइन किया तो इस एंगल में एक छेद यहाँ करना पड़ेगा, फिर इसके ऊपर अगर प्लेट लगाई, फ्लेंज के ऊपर फ्लेंज प्लेट लगाई, तो यहाँ पे आपको एक होल कम से कम करना पड़ेगा। तो एक एंगल में दो हो रहे हैं, इसी तरीके से यहाँ पे भी। तो ओवरऑल पूरी असेंबली के अंदर कम से कम तो तीन करने पड़ेंगे इस तरफ। तो ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं, बस इमेजिन करना आना चाहिए आपको कि अगर एंगल लगा रहे हैं, एंगल लगा रहे हैं, फिर प्लेट लगाई तो कैसे कितने होल्स करने पड़ रहे हैं। A plate girder is usually, a plate girder is usually thought as a flexural member, bending के अंदर जो आता है, फ्लेक्सर मतलब बेंडिंग वाला जो मेंबर है, whose cross section is composed of plate elements, flange plate, angle and web equivalent. एक तो आपको यहाँ पे ये एंगल सेक्शन दिखा, ये एंगल दिखा, ये एंगल दिखा, ये एंगल दिखा, इनके बीच में एक प्लेट यूज कर रखी है, फिर हमने फास्टनर से इनको जोड़ रखा है या वेल्ड भी किया हुआ हो सकता है। यहाँ पे आपको ये दिखाई देगा, इस अगर Plate Girder को आप ऑब्जर्व करते हैं इस प्लेट, इस पर्टिकुलर डायग्राम वाली Plate Girder के अंदर अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो इसमें आपको ये दिखाई देगा ऊपर ऊपर फ्लेंज वाला एंगल, फिर ये जो डार्क ब्लू कलर में आपको दिखाई दे रहा है ये फ्लेंज की प्लेट, यहाँ पे फास्टनर, यहाँ पे फास्टनर, यहाँ पे फास्टनर, बीच में एक छोटा सा गैप दिखाई दे रहा है आपको। फिर ये प्लेट आपने यूज की, इस प्लेट की क्लियर डेप्थ है यहाँ पे आपके पास डी वन। सिमिलरली नीचे दो एंगल सेक्शन, फिर इनके बीच में भी गैप दिख रहा है हमें यहाँ पे, और नीचे एक बॉटम फ्लेंज प्लेट आ गई आपके पास, या फ्लेंज कवर प्लेट आपने यूज कर ली। इस तरीके से ये कुछ असेंबली आपको दिखाई दे रही है। If built up beam cannot withstand applied load then plate girder are used. जो लोड हमें रेजिस्ट करवाना है, तो अगर कोई बीम उसको रेजिस्ट नहीं कर रही है तो हम Plate Girder फॉर्म कर लेंगे हमारी जरूरत अनुसार के। Plate girders consist of flange plate, flange angle and web plate. अब इसके अंदर यहां पे ये जो पोर्शन आता है, ये वाला जो पोर्शन है, जितना पोर्शन बीच में एम्बेड हो रखा है, बीच में यहां पर इंटैक्ट हो रखा है, इसके बीच में वेब इक्विवेलेंट बोलते हैं इसको हम। वेब इक्विवेलेंट वो वेब का एरिया है जो कि इन दोनों फ्लेंज एंगल के बीच में है। यहाँ पे web equivalent is the web area embedded between the flange angle. In compression zone flange, web equivalent is taken as area of web by 6 or AW by 6. Objective question number 1, most probably ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेंगे आपको। What is the value of web equivalent? आपको वेब के डायमेंशन दे देगा, या ये जो वेब की प्लेट है जो ब्लैक कलर में आपको दिखाई दे रही है इसका एरिया दे देगा आपको। तो area of web by 6 करना है तो आप ये बताएंगे कि कंप्रेशन साइड में ये जो वेब इक्विवेलेंट है इसकी वैल्यू है, ये कंप्रेशन साइड में ये जो वेब इक्विवेलेंट है इसकी वैल्यू है। टेंशन साइड में अगर हम बात करेंगे, अब कंप्रेशन टेंशन कैसे डिसाइड किया? कंप्रेशन टेंशन ऐसे डिसाइड किया, अगर ये बीम पूरी इस तरीके से कुछ डिफ्लेक्ट होगी तो ऊपर वाले फाइबर्स पर कंप्रेशन आएगा, नीचे वाले फाइबर्स खिंच जाएंगे, नीचे वाले फाइबर्स पर टेंशन आएगा। तो इसीलिए हम यहाँ पे इसको बोल रहे हैं कि ऊपर कंप्रेशन आ रहा है, नीचे वाले फाइबर्स पर टेंशन आ रहा है, नीचे वाला टेंशन फ्लेंज। टेंशन फ्लेंज में ये जो वेब इक्विवेलेंट है इसकी वैल्यू कंसीडर की जाती है area of web by 6। इसकी वैल्यू कंसीडर करेंगे area of web by 6। Done. याद रखना ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं एज it is भी, और इनकी वैल्यूज दे करके भी, न्यूमेरिक वैल्यूज दे करके भी पूछे जाते हैं और एज it is भी पूछे जाते हैं। अब बात आ जाती है कि कंप्रेशन साइड का एरिया कितना कैलकुलेट करें या फिर टेंशन साइड का एरिया कितना कैलकुलेट करें। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, ध्यान से सुन लें, ध्यान से सुन लें आप कि कंप्रेशन साइड का टोटल एरिया अगर आपसे पूछेगा तो ये टोटल एरिया कितना बताएंगे आप? ये कंप्रेशन साइड का टोटल एरिया अगर आपसे पूछेगा तो आप क्या इसे ऐसे लिखेंगे ना कि एरिया ऑफ फ्लेंज, आप इसे ऐसे ही तो बताएंगे कि area of flange plus area of जो वेब का वो एरिया जो इसके बीच में एम्बेडेड है, तो वेब इक्विवेलेंट लिखेंगे आप इसे। एरिया ऑफ फ्लेंज को एएफ से डिनोट कर दिया, वेब इक्विवेलेंट को लिखेंगे area of web by compression side की बात कर रहे हैं तो एरिया ऑफ वेब बाय 6। अब इसी तरीके से अगर ये पूरा एरिया हमें बताना है कि टेंशन साइड का पूरा एरिया कितना है, तो टेंशन साइड का पूरा एरिया हम बताएंगे कि area of bottom flange, area of flange plus web equivalent. अब यहां पे वेब इक्विवेलेंट कितना है, यहां पे वेब इक्विवेलेंट है एरिया ऑफ वेब बाय 8। ये याद रखना है आपको, इंजीनियरिंग सर्विसेज में पूछा जा चुका है, एसएससी में पूछ सकता है। कंप्रेशन साइड में area of web by 6, tension side में एरिया ऑफ वेब बाय 8, याद रखना। डन। नेक्स्ट बात करते हैं कुछ और छोटी छोटी सी चीजें। एक हमने ये गैप आपको दिखाया था कि यहाँ पे ये जो गैप रह रहा है ये गैप कितना होता है, अगर ऑब्जेक्टिव में पूछे तो ये गैप होता है 5 mm का। ये गैप कितना होता है, 5 mm का गैप होता है। रखते किस लिए हैं, ताकि इस प्लेट का डायरेक्ट बियरिंग एक्शन ना हो, ऐसे डायरेक्टली इस प्लेट के कांटेक्ट में ये आके डायरेक्ट लोड ट्रांसफर ना करे, लोड ट्रांसफर फास्टनर्स के थ्रू ही हो, ताकि ये एंगल सेक्शन भी अच्छे से पार्टिसिपेट करें इसके अंदर। ऐसा ना हो कि इसका लोड जो आया था वो डायरेक्टली इसी के ऊपर ही आ गया, कंसंट्रेटेड हो गया एक पर्टिकुलर लोकेशन के ऊपर। तो यहाँ से प्लेट से लोड आएगा इन फास्टनर्स के थ्रू एंगल पे, एंगल से इस प्लेट के ऊपर आएगा, इसीलिए 5 mm का यहाँ पे हम गैप रखते हैं। It is assumed that entire shear force is taken by web plate and bending moment is taken by flange. ये ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था हमने क्यों ऐसा होता है। To ensure that web takes only shear, gap of 5 mm will be maintained between flange plate and web plate so that direct bearing action between the flange plate and the web plate is avoided. The load is transferred from flange plate to web plate through the flange angles only. Plate से एंगल पे लोड आए, एंगल से इस फास्टनर के थ्रू होता हुआ इस प्लेट पे आए, वेब वाली प्लेट के ऊपर आए। 5 mm का गैप होता है, याद रखना है, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। नेक्स्ट बात आती है कंप्रेशन साइड में। कंप्रेशन साइड में जहां पे भी लास्ट वाला फास्टनर लगा होगा उसके बाद जो खाली जगह है या जिसे आउटस्टैंड बोल देते हैं, तो ये width of outstand 16 times thickness of the flange से ज्यादा नहीं होना चाहिए। Width of outstand compression side पे 16 times thickness of the flange से ज्यादा नहीं होना चाहिए, या फिर 256 times thickness of flange divided by root F Y, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। टेंशन जोन में अगर हम बात करें तो width of outstand 20 times the thickness of flange से ज्यादा नहीं होना चाहिए।
फिर नेक्स्ट आते हैं, अभी तक इतने सवाल इससे रिलेटेड नहीं देखने को मिले हैं। Economical depth of web plate कितना कंसीडर किया जाएगा, तो वो 1.1 root M upon sigma B C plus into T W, इतना हम कंसीडर करेंगे। जो भी मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू है वो आपको दे रहेगी, थिकनेस ऑफ वेब दे रखा होगा, बेंडिंग मोमेंट दे रखा होगा, वो पुट करना है। Self weight of the plate girder कितना कंसीडर किया जाए, self weight of the plate girder W S M के according capital W by 300 kilo newton per metre या 1.5 W by 300 kilo newton per metre limit state method के अकॉर्डिंग कंसीडर करेंगे। W बाई 200 कर लीजिए कि आप जो भी लोड उसके ऊपर आ रहा है उसको फैक्टर्ड लोड कर लेते हैं, तो W बाई 200। ये वाला पोर्शन पूछा था, ये वाला पोर्शन पूछा था, इस पोर्शन से रिलेटेड नहीं आया क्वेश्चन। वेब ड्रिलिंग होगी क्या? हाँ जी, ड्रिलिंग पंचिंग दो ऑप्शन होते हैं हमारे पास। अगर हम फास्टनर ही यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर ड्रिलिंग ज़्यादा ऑप्शन अच्छा रहता है। फिर कुछ इंपॉर्टेंट बातें, आपके पास अगर ऐसी कोई Plate Girder है, ये Plate Girder आपको दिखाई दे रही है, अगर इस पर बहुत ही ज़्यादा लोड लग गया, अगर इस पर बहुत ही ज़्यादा लोड लग गया तो बहुत ज़्यादा लोड लगने के कारण क्या होगा, क्या ये इस प्रकार से ऐसे बकल कर जाएगी? ये जो आपको यहाँ पे वेब वाली प्लेट दिखाई दे रही है, ये वेब, वेब वाली प्लेट ऐसे बकल कर जाएगी। कहाँ कहाँ दिक्कत आ सकती है, कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है? पहली प्रॉब्लम तो यहीं पे आ जाएगी कि आपकी ये जो बीम है जब इस प्रकार से रखी हुई होगी, ये बीम जब इस प्रकार से रखी हुई होगी तो सारा लोड अल्टीमेटली यहीं पे आके तो ट्रांसफर होगा, सपोर्ट पे आके ही तो ट्रांसफर होगा, सपोर्ट पे ही आकर के तो बियरिंग एक्शन लगेगा, end to end load transfer जो होगा सपोर्ट पे आकर के ही तो बियरिंग एक्शन होगा। जब सपोर्ट से सारा लोड ट्रांसफर होना है, यानी कि इस एंड के थ्रू सपोर्ट पे, ये जो एंड के थ्रू यहाँ पे और यहाँ पे ही तो सारा लोड ट्रांसफर होना है। जब आप इसी बीम को थोड़ा सा अल्ट्रा थ्री डी डायग्राम में अगर इमेजिन करके देखेंगे, आप इसे साइड से देख रहे हैं, ऐसे साइड से ऐसे देख रहे हैं, जब आप इसे ऐसे साइड से देख रहे हैं तो आपको ऐसा दिखेगा ये, तो आपको ये लगेगा कि यार यहाँ पे अन्याय हो रहा है, एंड्स के ऊपर अन्याय हो रहा है, सारा लोड आकर के यहाँ से इस एंड से यहाँ से इस पे जा रहा है, bearing action surface to surface contact force के थ्रू ट्रांसफर हो रहा है लोड। तो जब यहाँ से ट्रांसफर हो रहा है ना, तो यहाँ पे आपको इस पर्टिकुलर लोकेशन पे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, आपको इसे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। तो आप क्या यूज कर लेते हैं, यहाँ पे एंड स्टिफनर यूज कर लेते हैं। आप यहाँ पे क्या यूज कर लेते हैं, एंड स्टिफनर्स यूज कर लेते हैं। यहाँ पे आप क्या कर देंगे, ऐसे स्टिफनर लगा देंगे, एक ऐसी प्लेट लगा देंगे जो कि मदद करेगी इस लोड ट्रांसफर को, जो कि यहाँ से वेब को बकल होने नहीं देगी।
यहां से वेब को बकल होने नहीं देगी। तो इसी से रिलेटेड हम यहाँ पे ऐसे एंड स्टिफनर लगा देंगे। फिर एंड स्टिफनर के बाद अब आप ये देखिए, ये आपके पास बीम की लेंथ थी, बीम की लेंथ ऐसे थी तो ये लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन हो गई। फिर लेंथ के परपेंडिकुलर डायरेक्शन तो ये लेटरल डायरेक्शन हो गई। तो लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन वाले जो स्टिफनर्स होते हैं इन्हीं को हम बोल देते हैं हॉरिजॉन्टल है, हॉरिजॉन्टल स्टिफनर बोल देते हैं। लेटरल डायरेक्शन वाले जो स्टिफनर होते हैं तो ये वर्टिकल डायरेक्शन में, इसीलिए इन्हें वर्टिकल स्टिफनर्स बोल देते हैं। जो बिल्कुल लास्ट वाले हैं इन्हें बोल देते हैं, यानी कि जो सपोर्ट्स के पास आते हैं, इसके नीचे सपोर्ट रखी जाएगी तो सपोर्ट्स के पास जो आते हैं वो एंड स्टिफनर हो जाते हैं हमारे पास। तो ये अलग अलग टाइप के स्टिफनर्स होंगे। एंड स्टिफनर का काम क्या है आपको समझ में आ गया। These are provided to transfer the load from beam to the support, इसके लिए हम यूज करते हैं। फिर जो बीच बीच में इंटरमीडिएट, बीच बीच में इंटरमीडिएट स्टिफनर लगाए गए, ट्रांसवर्स क्यों बोला इनको, क्योंकि लेंथ के डायरेक्शन के परपेंडिकुलर थे, तो ये बीच बीच में ट्रांसवर्स स्टिफनर जो हमने लगाए, these are provided to improve diagonal buckling, और या फिर ये कह लीजिए कि to improve buckling strength of thin web plate girder. So diagonal buckling strength को इंप्रूव करने के लिए हमने इसको यूज किया। नेक्स्ट आते हैं लॉन्गिट्यूडिनल। लॉन्गिट्यूडिनल मतलब लेंथ की डायरेक्शन में, इस बीम में नहीं दिखा रखा है आपको, इसमें दिख रहा है आपको। तो लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन के अंदर या फिर हॉरिजॉन्टल स्टिफनर जो आपने प्रोवाइड किए, horizontal stiffeners are used to prevent web buckling due to bending compression. जब बीम ऐसे बेंड हो रही होगी, ये बीम जब इस प्रकार से बेंड हो रही होगी तो बेंडिंग वाला जो कंप्रेशन आएगा, मतलब न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर, तो उस केस में आप यहाँ पे ये वाले स्टिफनर्स प्रोवाइड करेंगे। बेंडिंग कंप्रेशन के कारण जो बकलिंग होती है उसमें प्रोवाइड कर रहे हैं हम। फिर लोड बियरिंग स्टिफनर का भी आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस पर्टिकुलर लोकेशन पे बहुत ज्यादा लोड आ रहा है तो यहाँ पे आप उस लोड को ट्रांसफर करने के लिए भी स्टिफनर यूज कर सकते हैं। तो उस पर्टिकुलर स्टिफनर को लोड बियरिंग स्टिफनर हम बोल देंगे। अब इनसे रिलेटेड कुछ पॉइंट्स जो एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। कब ये बीम, ये बीम का वेब है, वेब में बकलिंग आएगी, वेब में बकलिंग ना हो इसको कैसे चेक करेंगे? अगर क्लियर डेप्थ जो आपके पास है D1, clear depth, clear depth कौन सी डेप्थ थी, इसमें आप देखें यहाँ पे ये वाला क्लियर डेप्थ, अगर क्लियर डेप्थ D1 जो है ये thickness of web, clear depth जो है ये thickness of web, clear depth upon thickness of web, अगर ये 85 से कम है, या यूं कह लीजिए clear depth is less than 85 times of thickness of web, तो उस केस में हम ये बोल देते हैं कि इसमें वेब बकलिंग नहीं होगी, इसमें वेब बकलिंग नहीं होगी। ये डेप्थ इतनी ज्यादा नहीं है, कितनी ज्यादा नहीं है, 85 times the thickness of web, उससे ज्यादा अगर नहीं है तो बकलिंग नहीं होगी।
तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर ऐसा हो जाए, if it is greater than 85, या आपको कुछ जगह ये 90 भी लिखा हुआ मिलेगा, if it is greater than 85 और 90, तो उस केस में वर्टिकल यानी कि ट्रांसवर्स डायरेक्शन में, ये लेंथ वाली डायरेक्शन, ये ट्रांसवर्स या वर्टिकल डायरेक्शन, तो ट्रांसवर्स डायरेक्शन में आप यहां पर स्टिफनर लगा देंगे जो कि डायगोनल कंप्रेशन से इसे प्रोटेक्ट करेगा। अगर ये वैल्यू 200 से ज्यादा हो जाए, 85 से 200 ये चला, फिर 200 से अगर ज्यादा हो जाए तो उस केस में आप हॉरिजॉन्टल स्टिफनर प्रोवाइड करेंगे। हॉरिजॉन्टल स्टिफनर्स आर प्रोवाइडेड, जैसे इस केस में आपको दिखाई दे रहे हैं ये हॉरिजॉन्टल स्टिफनर्स आर प्रोवाइडेड, कहां पे प्रोवाइड करेंगे? At a distance of 0.2 D from the compression flange. इस टॉप वाले कंप्रेशन फ्लेंज से, इस टॉप वाले कंप्रेशन फ्लेंज से जितनी ये डेप्थ थी 0.2 डी डेप्थ के ऊपर हम प्रोवाइड करेंगे। They will prevent the buckling of web due to bending compression stresses. अगर न्यूट्रल एक्सिस कुछ यहाँ पे लाई करती है, इससे ऊपर का रीजन कंप्रेशन में आएगा, तो इसके अंदर कंप्रेशन के कारण जो बकलिंग होगी उसके लिए यहाँ पे आप प्रोवाइड करेंगे इसे। अगर ये वैल्यू 250 से भी ज्यादा हो जाए, clear depth upon thickness of web 250 से भी ज्यादा हो जाए, तो vertical stiffener and additional horizontal stiffeners are provided at neutral axis. आप और एडिशनल स्टिफनर प्रोवाइड करेंगे न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर, न्यूट्रल एक्सिस पे और एडिशनल स्टिफनर्स आप प्रोवाइड करेंगे। अगर ये वैल्यू 400 भी ज़्यादा हो जाती है, अगर depth, clear depth upon thickness of web 400 से ज़्यादा होगी, तो ऐसा सेक्शन यूज़ नहीं करेंगे। कौन सा सेक्शन यूज़ नहीं करेंगे? जिसकी depth thickness of the web से 400 गुना से ज़्यादा अगर हो जाए तो ऐसा सेक्शन नहीं यूज़ करेंगे, उसको हम रीडिज़ाइन कर लेंगे। After providing all the stiffeners, lesser clear dimension of web panel should not exceed 180 times thickness of web. After providing all stiffener, lesser clear dimension, ये जो आपके पास यहाँ पे बीच बीच में पैनल्स बन रहे हैं, इनका lesser clear dimension 180 times thickness of web से ज्यादा एक्सीड ना करे, मतलब इनकी स्पेसिंग की बात कर रहे हैं यहाँ पर। Greater clear dimension of web should not exceed 270 thickness of web. तो ये जो पैनल बना, इस पैनल का जो छोटे वाला डायमेंशन है 180 टाइम थिकनेस ऑफ वेब से ज्यादा एक्सीड ना करे, बड़े वाला डायमेंशन जो है वो 270 टाइम्स थिकनेस ऑफ वेब से ज्यादा एक्सीड ना करे। तो ये बातें हमारी हो गई Plate Girder से रिलेटेड। फिर आते हैं Roof Truss के ऊपर। Roof Truss कहाँ कहाँ पे देखने को मिलता है? Roof Truss या रूफ जो है, आप जो भी शेड देखते हैं इंडस्ट्री के अंदर, शेड देखते होंगे आप, जो शेड बोल दीजिए या शेड बोल दीजिए, तो वो जो शेड आप देखते हैं जो उनके अंदर पहले ऐसा ट्रस बना हुआ होता है और फिर उस ट्रस के ऊपर कवरिंग की हुई होती है, उसके ऊपर शीट लगी हुई होती है।
तो ये जो ट्रस है जो एक्चुअल में लोड को कैरी करेगा, कवरिंग का काम क्या है? कवरिंग का काम तो ये है कि हीट से बचाना, डायरेक्टली रेनफॉल इसके ऊपर नहीं होगी, डायरेक्टली एयर अंदर एंटर नहीं करेगी, स्नोफॉल जो है वो अंदर नहीं जाएगा, तो वो तो कवरिंग का काम कर रहा है। लोड बियर करने का काम कौन कर रहा है? ये ट्रस कर रहा है। तो एक ट्रस ये दिखेगा आपको, एक ट्रस ये दिखेगा आपको, एक ट्रस ये दिखेगा आपको, इस तरीके से ये सीरीज में ट्रस दिखते जा रहे हैं। अब इन ट्रस के अंदर परलिन कौन से मेंबर है? परलिन जब आप साइड से देख के इस ट्रस को देखेंगे, कोई भी शेड को अगर आप देख रहे हैं तो जब आप इसे साइड से देखेंगे तो ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में दिख रही है ना, ये बीम्स दिख रही हैं। तो एक ट्रस के थ्रू दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, ऐसे इन ट्रस के थ्रू जाती हुई ये जो बीम होती है इसे क्या बोलते हैं? परलिन बोलते हैं। हॉरिजॉन्टल क्यों बोला? क्योंकि जब हम यहां आके ऐसे इसको देखेंगे तो ये हमें हॉरिजॉन्टल दिखेगा, तो ये हॉरिजॉन्टल है, इसीलिए एक ऐसी हॉरिजॉन्टल बीम। परलिन्स को कैसे डिजाइन करते हैं? परलिन्स को एज हॉरिजॉन्टल बीम हम डिजाइन करते हैं। जब हम साइड से इसको ऐसे देखेंगे तो ये हमें हॉरिजॉन्टल नजर आएगी, अलग अलग ट्रस के थ्रू जाती हुई, तो ये कहलाएगी परलिन। तो परलिन को बीम की तरह डिजाइन किया जाता है, बेंडिंग के लिए डिजाइन किया जाता है। अगर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाए तो बताना है। नेक्स्ट बात आती है इन ट्रसेस के अंदर, नेक्स्ट पॉइंट आता है एपेक्स किसे बोलते हैं। एपेक्स जो भी हमारा एक ट्रस, अब किसको पढ़ रहे हैं? सिर्फ इस एक ट्रस को पढ़ रहे हैं, सिर्फ इस एक ट्रस को पढ़ रहे हैं, इसके कंपोनेंट्स की बात कर रहे हैं। तो एपेक्स जो हाईएस्ट पॉइंट होता है उसे हम क्या बोलते हैं? एपेक्स बोलते हैं। नेक्स्ट आते हैं बियरिंग। बियरिंग अब तक तो आप समझ गए होंगे कि कॉन्टेक्ट फोर्स जहां पर लगता है, लोड जहां से ट्रांसफर होगा। तो अगर दो दीवारों के ऊपर, दो कॉलम के ऊपर आपने उस ट्रस को रख रखा है, कोई भी जो सपोर्ट है जिनके ऊपर आपने उस ट्रस को रख रखा है, तो वहां से लोड ट्रांसफर होगा ना। तो जब वहां से लोड ट्रांसफर होगा तो यहाँ पे एक बियरिंग प्लेट लगा देंगे हम, जिससे कि इस ट्रस का कंसंट्रेटेड लोड जो डायरेक्टली यहाँ पे उस दीवार के ऊपर एक्ट कर रहा है तो उस मटेरियल को वो खराब ना करे। इस, इस पे पहले प्लेट लगाई ताकि वो आराम से अच्छे से लोड को डिस्ट्रीब्यूट कर दे इस सपोर्ट के ऊपर, तो उसे बोल देते हैं bearing. Structural support of trusses usually walls, normally with a timber wall plate हम यहाँ पे इसके साथ यूज कर लेते हैं। फिर आते हैं बॉटम कोड के ऊपर। बॉटम कोड्स आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेंगी। बॉटम कोड जो हैं वो हमने यहाँ पे यूज कर रखी हैं। सो बॉटम कोड कह लीजिए, टाई बीम कह लीजिए, ये प्रोवाइडेड है। जनरली अगर किसी फ्रेम के अंदर, ट्रस के अंदर हम बात करते हैं, नीचे वाले मेंबर्स टेंशन में होते हैं, ऊपर वाले कंप्रेशन में होते हैं। नेक्स्ट आते हैं कैंटिलीवर्ड पोर्शन। अगर कोई ऐसा ट्रस बनाया हुआ है जो दीवार या वॉल, जो कॉलम है आपका, उसके बियॉन्ड जा रहा है, उसके पार जा रहा है, कैंटिलीवर्ड पोर्शन है, तो इसके बोल देते हैं cantilever. So part of structural member that extends beyond its support, दीवार से बाहर तक अगर आपको ट्रस दिख रहा है तो ये कैंटिलीवर्ड पोर्शन आपका बन गया। कैंटिलीवर स्ट्रट क्या होता है? Web that joins the bottom chord above the bearing point to the top of chord of a cantilever truss. इस कैंटिलीवर्ड पोर्शन के ऊपर जो आपने वेब यूज किया है, यहाँ पे ऊपर वाले जो बार है इसको कनेक्ट करने के लिए, टॉप कोड को कनेक्ट करने के लिए, ये कहलाता है कैंटिलीवर्ड स्ट्रट। एक तरीके का कंप्रेशन मेंबर हो गया यहाँ पे।
नेक्स्ट आते हैं, ये आपके पास जॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं, अलग अलग मेंबर्स को हमने जॉइंट्स या नोड्स जो हैं वो आपको देखने को मिल रहे हैं, अलग अलग मेंबर जहां आकर के जुड़ रहे हैं। कॉर्ड किसको बोलेंगे? कॉर्ड हो गया मेन मेंबर्स जो इस ट्रस को फॉर्म कर रहे हैं। ये बॉटम कॉर्ड हो गई, ये टॉप कॉर्ड हो गई, ये भी टॉप कॉर्ड हो गई। टॉप कॉर्ड को राफ्टर भी हम बोल देते हैं। तो ये कॉर्ड हो गई जो मेन इस ट्रस को फॉर्म कर रहे हैं। फिर उसके बाद बात आती है हील की। Point on a truss on which top and bottom chord intersect. Top और बॉटम कोड जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे तो ये टॉप कोड, ये बॉटम कोड कहां आके इंटरसेक्ट कर रहा है? हील पे इंटरसेक्ट कर रहा है, वो हील कहलाएगा। फिर जॉइंट्स हो गए या नोड्स हो गए, तो ये जहां जहां पर अलग अलग मेंबर मिल रहे हैं तो वो आपके जॉइंट्स या फिर नोड्स कहलाते हैं, जॉइंट्स या नोड्स हो गए। नेक्स्ट नोड या node point, point of intersection of two और मोर मेंबर्स। इस पॉइंट को अगर आप देखेंगे तो एक मेंबर ये आया, दूसरा ये आया, तीसरा ये आया, अलग अलग मेंबर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो इसे भी जॉइंट या नोड हम बोल रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं नॉमिनल स्पान के ऊपर। नॉमिनल स्पान होता है horizontal distance between outside edges of the support या वॉल प्लेट। ये दीवार थी, इस दीवार के ऊपर ये प्लेट रखी हुई दिख रही है आपको, और इस प्लेट के एंड पे जाके देख रहे हैं, इस प्लेट के एंड पे, इस तरफ भी यहाँ ये जो प्लेट रखी हुई है इस प्लेट के एंड पे, तो ये एंड टू एंड डिस्टेंस को हम बोल देते हैं नॉमिनल स्पान। क्लियर स्पान होगा इन सपोर्ट्स या दीवारों के बीच में जो क्लियर डिस्टेंस है उसे हम क्या बोलते हैं, ये सपोर्ट्स या जो वॉल्स हैं इनके बीच में जो क्लियर डिस्टेंस है उसे बोलेंगे क्लियर स्पान। ओवरहैंग पोर्शन किसको बोल देंगे? ओवरहैंग पोर्शन इस कॉर्ड का वो वाला पार्ट जो एक्सटेंड कर रहा है, बाहर जा रहा है। कैंटिलीवर तो था पूरा ट्रस का पोर्शन, कैंटिलीवर कब बन जाता? जब इस दीवार को पकड़ के यहाँ खिसका दो, ये पूरा का पूरा कैंटिलीवर पोर्शन हो जाता। अब यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वो रूफ की जो कवरिंग है वो एक्सटेंड हो रही है यहाँ पे, या ये जो आपकी राफ्टर है या टॉप कॉर्ड है ये एक्सटेंड कर रही है। अब ये जब एक्सटेंड की तो आपको यहाँ पे ओवरहैंग दिखा। अब ओवरहैंग भी आपको दो तरीके का दिख सकता है। कैसा? ये जो मेंबर ऐसे एक्सटेंड हो रहा था, ये जो मेंबर ऐसे एक्सटेंड हो रहा था, तो आपने इसको कैसे कट किया? एंड से ऐसे कट किया या फिर आपने इसको ऐसे कट कर दिया, इस पे एक ऐसा कट लगाया, आपने ऐसा कट लगाया या ऐसा कट लगाया इसके एंड के ऊपर। अगर वर्टिकल डायरेक्शन में, ग्रेविटी की डायरेक्शन में कट लगाया तो ये ऐसा कुछ बन जाएगा आपका, जैसा आपको इसमें दिखाई दे रहा है कि ऐसे वर्टिकल डायरेक्शन में ऐसे इस पे कट लगा दिया, तो ये प्लम्ब कट है यहाँ पे। ये कौन सा है? प्लम्ब कट, ग्रेविटी की डायरेक्शन में कट लगा रहे हैं। अगर आपने इसके सरफेस के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कट लगाया, ऐसा शेप इसको दिया होता, तो ये कौन सा कट हो जाता? स्क्वायर कट इसको हम बोल देते हैं। नेक्स्ट आता है panel. Truss segment defined by two adjacent joints और नोड्स।
दो एडजेसेंट जॉइंट या नोड्स के बीच में यहाँ पे जो सेगमेंट है इसे हम क्या बोल देते हैं, पैनल बोल देते हैं। फिर नेक्स्ट आता है हमारे पास प्लम कट। प्लम कट जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर इस राफ्टर को एंड से आपने ऐसे वर्टिकल डायरेक्शन में कट किया तो प्लम कट, अगर ऐसे कट कर देते तो स्क्वायर कट हो जाता है यहाँ पे ये। नेक्स्ट आते हैं स्प्लाइस पॉइंट। स्प्लाइस पॉइंट कई बार हमें कुछ मेंबर्स को खुद को भी बीच में ज्वाइन करवाना पड़ जाता है। जैसे कि ये बॉटम वाली अगर आपके पास राफ्टर देखेंगे, इस बॉटम वाले राफ्टर को ये लेंथ यहाँ खत्म हो गई, अब नई लेंथ से कनेक्ट करना था तो यहाँ पे एक स्प्लाइस प्लेट लगाई और जोड़ दिया इसको, तो स्प्लाइस प्लेट जो है वो इस तरीके से हमारी मदद कर रही है। नेक्स्ट आते हैं ये स्क्वायर कट। स्क्वायर कट का मतलब इसका एंड ऐसा दिखेगा, स्क्वायर दिखेगा। प्लम कट होता तो ये ऐसे कटा हुआ होता यहाँ से। नेक्स्ट आते हैं टॉप कोड या राफ्टर। ऑलरेडी हम इसको देख चुके हैं, एक ऐसा मेंबर जो कि इसका अपर पार्ट फॉर्म कर रहा है, ट्रस का अपर पार्ट फॉर्म कर रहा है। नेक्स्ट आते हैं सब स्टब एंड। नेक्स्ट आते हैं स्टब एंड। अगर आपने एक ऐसा ट्रस बनाया, जैसे ये ट्रस एक्चुअल में एग्जिस्ट कर रहा था, आपने क्या किया, यहां पे दीवार बना दी, इस तरफ यहां पे दीवार बना दी, फिर आपने क्या कहा, इस पोर्शन को पूरा डिलीट कर दो, यहां वाला पोर्शन डिलीट कर दो, यहां वाला पोर्शन डिलीट कर दो, तो ट्रस का ये वाला पोर्शन ट्रंकेट कर दिया, काट दिया। इस तरफ देखेंगे तो ट्रस का ये वाला पोर्शन ट्रंकेट कर दिया, काट दिया यहाँ पे, तो अब ये ट्रस सिर्फ इतना बच गया, आपको ऐसा दिखेगा। तो इसे क्या बोल देते हैं कि ये वाला एंड स्टब एंड हो गया। ये क्या हो गया, स्टब एंड हो गया। ये ट्रस पूरा ऐसे गया नहीं, पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, बस इस एंड को यहां से हटा दिया हमने। So a truss type formed by the truncation of a normal triangular truss. एक नॉर्मल ट्रायंगल ऐसे बन रहा था जिसके इस एंड को कट कर दिया, इस एंड को कट कर दिया, अब एक्चुअल में आपका ट्रस सिर्फ ऐसी शेप का रह गया। तो इसके एंड्स कैसे हैं, ये स्टब एंड है, ये वाला पोर्शन हट चुका, ये वाला पोर्शन हट चुका यहाँ पे। नेक्स्ट आते हैं वेब के ऊपर। Members that join the top and bottom chords to form a triangular pattern. ये वेब, ये वेब, तो ये अलग अलग वेब जो हैं ये ट्रायंगुलर पोर्शन बना रहे हैं, ये वाला वेब, ये वाला वेब और ये टॉप कोड, ये ट्रायंगल पोर्शन बनाया इसने, ये वेब, ये वेब, टॉप कोड, ये ट्रायंगुलर पोर्शन बनाया इसने। Done. Types of roof truss. जब बहुत ज़्यादा समय हो, इतना समय हो कि सब कुछ पढ़ लिया है, सब कुछ पढ़ लिया है, और क्या करें जीवन में बताओ, तो टाइप्स ऑफ रूफ ट्रसेस पढ़ लेना। King post, queen post, house, frat, fan truss, quadrangular roof truss, north light roof truss, panel chord, raised heel, scissor roof, etcetera etcetera. Design of roof truss की अगर हम बात करें तो स्लोप ऑफ ट्रस जो है वो टेन थीटा से हम डिनोट करते हैं, या फिर H by L by two perpendicular upon base, इससे हम डिनोट करते हैं। तो आप यहाँ पे ये बोलते हैं पिच ऑफ द ट्रस को हम बोलेंगे कि जितना इसका ये राइज देखने को मिल रहा है आपको, rise divided by span pitch of the truss कहलाता है। The angle और pitch of roof is calculated by number of inches it rises vertically to horizontal. कितना वर्टिकल राइज करता जा रहा है विद रिस्पेक्ट टू हॉरिजॉन्टल, ये कहलाता है इसका pitch of the truss.
स्लोप अगर कैलकुलेट करना है तो राइज बाय स्पान से कैलकुलेट करेंगे इसका slope. Cantilever truss are idealized as cantilever beam, so all top members are subjected to tension and bottom members are subjected to compression. अगर ये कैंटिलीवर्ड पोर्शन होता तो ऊपर वाले मेंबर्स टेंशन में आ जाते, नीचे वाले कंप्रेशन में आ जाते, क्योंकि ये इस प्रकार से कुछ बेंड होता। Next, roof truss. Tension member in roof truss are called as tie, compression member को स्ट्रट बोलते हैं, ये हम बहुत पहले से भी जानते हैं। In a cantilever beam, main reinforcement या tension reinforcement are provided above neutral axis. ये तो हालांकि बात हो गई आरसीसी की, ये आरसीसी के अंदर हम ऐसे करते हैं। लाइव लोड जो आपके पास ट्रस है, ट्रस के ऊपर लोड कौन कौन से एक्ट करते हैं इनकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले आता है लाइव लोड। अब सर ये मेहनत करनी है नहीं करनी है ये तो आपके ऊपर है। एक क्वेश्चन रिसेंट ईयर्स में पूछा था, इससे रिलेटेड एक पूछा था, हर साल नहीं आया है इससे रिलेटेड क्वेश्चन, लेकिन एक रिसेंट ईयर्स में पूछा था तो मैं आपको बता रहा हूँ। If slope of truss is less than और equal to 10 and access to roof is provided, कि रूफ को एक्सेस कर सकते हैं, रूफ पे कोई जा सकता है, लोड आएगा उसके ऊपर, रूफ के ऊपर, देन लाइव लोड को कंसीडर करेंगे 1.5 किलो न्यूटन एक मीटर स्क्वायर के ऊपर, कि आपकी ये जो रूफ है इस रूफ के ऊपर एक्सेस है तो इसके ऊपर लोड कंसीडर किया जाएगा 1.5 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का। एक मीटर स्क्वायर के एरिया के ऊपर 1.5 किलो न्यूटन लोड लग रहा है ऐसा मानेंगे। अगर इसका स्लोप, अगर इसका स्लोप 10 डिग्री से ज्यादा है तो लाइव लोड को कहेंगे 0.75 माइनस 0.01, 10 डिग्री के अलावा कितना डिग्री है। अगर 20 डिग्री से भी ऊपर है स्लोप उसका तो लाइव लोड को कहेंगे 0.75 माइनस 0.02 थीटा माइनस 10 डिग्री, जितना भी एक्सेस में, अगर 22 डिग्री होता तो यहाँ पे 22 माइनस 10 कर देते, फिर उससे हमारा लाइव लोड आ जाता। Live load is reduced by 20 newton per metre square for each 1 degree above 10। हर एक डिग्री के लिए लाइव लोड 20 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर से हम डिक्रीज कर देते हैं, मतलब वही हो गया यहाँ पे 20 न्यूटन कह लीजिए या फिर 0.02 किलो न्यूटन कह लीजिए, बात वही है। हर एक एक्सेस वाली डिग्री के लिए रिड्यूस कर रहे हैं, हर एक एक्सेस वाली डिग्री के लिए हम ये रिड्यूस कर रहे हैं, रिडक्शन कर रहे हैं इसके अंदर यहाँ पे। तो live load should not be less than 0.4 kilo newton per metre square. Snow load कितना कंसीडर करेंगे, 2.5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर कंसीडर करेंगे हर एक एमएम डेप्थ ऑफ स्नोफॉल के लिए। अगर एक एमएम की स्नोफॉल हुई है तो 2.5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर उसकी वजह से स्ट्रेस मानेंगे। अगर 5 एमएम की हो गई तो 5 into two point five newton per M per metre square consider किया जाएगा। If the slope of truss is more than 50 degree, अगर 50 डिग्री से भी ज़्यादा स्लोप है तो इस केस में स्नो ठहरेगी नहीं, जैसे ही इसके ऊपर स्नोफॉल होगी ये नीचे गिर जाएगा। डेड लोड की अगर हम बात करें तो dead load of the truss consider करते हैं हम।
If the spacing of truss is 4 metre, pitch of the truss one is to four है, तो सेल्फ वेट को L by three plus six K G per metre square consider किया जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आया था कि कोई वर्कशॉप शेड है, उस वर्कशॉप शेड के अंदर trusses are spaced 4 metre centre to centre. तो ये वाला ट्रस, ये वाला ट्रस 4 मीटर के डिस्टेंस पे है, यानी कि ये डिस्टेंस आपके पास आ गया 4 मीटर, 4 मीटर के डिस्टेंस पे है, ये 4 मीटर के डिस्टेंस पे है। The purlins are spaced 1.44 metre centre to centre. Purlin मतलब ये जो मेंबर्स दिखाई दे रहे हैं, ये वाले जो मेंबर्स हो गए, ये मेंबर हो गए, ये मेंबर हो गए, ये परलिन्स है। तो परलिन को स्पेस किया गया कितने पे, 1.4 मीटर। तो परलिन को स्पेस किया गया कितने पे, 1.4 मीटर सेंटर टू सेंटर। तो ये वाला एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं ना कि एक पैनल का एरिया कितना हो गया, ये एक पैनल का एरिया 4 मीटर इंटू 1.4 आ गया हमारे पास। स्लोप की वैल्यू 30 डिग्री दे रखी है। Dead load plus live load की वैल्यू भी इन्होंने बता दी कि 3 kilo newton per metre square और विंड लोड की value 5 kilo newton per metre square. The vertical and inclined point load respectively are, इस पर कितने लोड लग रहे हैं इनकी वैल्यू। पहली बात तो ये कि 30 डिग्री का एंगल दिया गया, तो 10 डिग्री के एक्सेस में जो भी है उनके लिए रिडक्शन करना पड़ेगा 20 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर का। तो आपने वही किया, 30 माइनस 10, तो जो एक्सेस वाले 20 आया उसके लिए 0.02 का रिडक्शन किया। इस बार क्वेश्चन में हमें ऑलरेडी ये वैल्यू दे रखी थी कि डेड लोड लाइव लोड ये जो आपके पास है 3 kilo newton per metre square already act कर रहे हैं। अगर नहीं दे रखा होता तो हम पुट करते, यहाँ पे आपको दे रखा है तो 3 पुट कर दिया हमने, इनटू इतना तो स्ट्रेस आया, इतने kilo newton per metre square आया, कितने एरिया के ऊपर आया, 4 इंटू वन पॉइंट फोर पे आया। तो यहाँ से हमारे पास लोड आ गया 14.56, यहाँ से 14.56 डेड लोड और लाइव लोड मतलब वर्टिकल डायरेक्शन का लोड आ गया। अब विंड की वजह से लोड लग रहा है 5 kilo newton per metre square, कितने एरिया के ऊपर, 4 इंटू वन पॉइंट फोर के ऊपर, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा ये। तो जहां पे हमें क्वेश्चन के अंदर लाइव लोड 1.5 और डेड लोड की वैल्यू कैलकुलेट करके हमें लिखनी थी, तो इस डेड लोड की वैल्यू और लाइव लोड की वैल्यू क्वेश्चन में हमें 3 दे दी ऑलरेडी। फिर हमने उस 3 में से 0.02 थीटा माइनस 10 इतना माइनस किया लोड और फिर एरिया से मल्टीप्लाई किया तो वर्टिकल लोड आए। अगर हम बात करेंगे विंड की वजह से, तो विंड कितने एरिया के ऊपर लग रही है, इस पैनल के डायमेंशन हमने देख लिए तो वो आ गया हमारे पास। नेक्स्ट, स्पेसिफिकेशन ऑफ ट्रसेस की अगर हम बात करें तो, तो ट्रस के अंदर आपको अब ये जो आपको यहाँ पर मेंबर्स दिखाई दे रहे हैं, इस ट्रस को इस ट्रस को अगर पास पास में कर देंगे, इन दोनों को अगर बहुत पास पास कर देंगे, ट्रस सारे पास पास में रखे आपने, जितने भी यहाँ पे ये आपको ट्रस दिखाई दे रहे हैं ये सारे अगर पास पास में कर देंगे तो खर्चा बढ़ जाएगा, ज़्यादा महंगा पड़ेगा हमें, और जितना इनको दूर दूर रखेंगे उतना ही एक्सपेंस कम हो जाएगा हमारा। So economical spacing of trusses is the spacing that makes overall cost of the truss, purlin and roof covering to a minimal value. ये जो ट्रस बनाया, इस ट्रस का खर्चा, फिर ये जो परलिन्स दिख रहे हैं इनका खर्चा, और फिर ये जो शीट दिख रही है आपको इसके ऊपर कवरिंग जो लगाई हुई है इनका खर्चा, हमें इस प्रकार से इसे डिजाइन करना चाहिए जिससे ओवरऑल एक्सपेंस हमारा मिनिमाइज हो जाए, इकोनॉमिकल हो जाए वो। Cost of the truss is inversely proportional to the spacing of truss, कि जितना दूर दूर रखेंगे आप, जितना दूर दूर रखेंगे उतना ही कॉस्ट कम हो जाएगा। So cost of the truss is inversely proportional to spacing of the truss. फिर नेक्स्ट हम कह रहे हैं कि cost of the purlin is directly proportional to the square of spacing of truss. Cost of the purlin, purlin का जो खर्चा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्पेसिंग ऑफ द ट्रस के। जितना ज्यादा इन दोनों का स्पेसिंग देंगे, ये ट्रस आपस में जितने दूर हो जाएंगे, अब लोड किस पे आ जाएगा ज्यादा, फिर ये परलिन्स पे आएगा, तो ये परलिन्स उतने ही स्ट्रांग लगाने पड़ेंगे, उनका एक्सपेंस बढ़ जाएगा। The cost of purlin is directly proportional to square of the spacing of trusses. तो परलिन का कॉस्ट जो है, इनका कॉस्ट बढ़ जाएगा अगर ये स्पेसिंग बहुत ज्यादा हुई तो। The cost of roof covering is directly proportional to the spacing of truss. तो जितना ज्यादा ये वाला ट्रस, ये ट्रस, ये ट्रस आपस में एक दूसरे से दूर है, उतना ही ज्यादा क्या हो जाएगा, इसकी कवरिंग, ये जो ऊपर शीट्स लगा रखी है हमने, उनका कॉस्ट बढ़ जाएगा। एक इक्वेशन होती है हमारे पास ओवरऑल, जो कि ये कहती है कि हमारी ओवरऑल कॉस्टिंग जो है वो इकोनॉमिकल रहेगी अगर for overall cost to be minimum, cost of the trusses should be equal to twice the cost of purlin plus cost of roof covering. ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि ट्रस का cost should be equal to twice the cost of purlin plus roof covering, ये आपसे पूछ सकता है स्पेसिफिकेशन ऑफ ट्रस से रिलेटेड। परलिन क्या है ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके। परलिन पे अगर आपको लोड कैलकुलेट करना है, बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट करना है, तो बीम की तरह ही आप इस पे कैलकुलेट कर सकते हैं। मिनिमम विड्थ ऑफ परलिन आप कंसीडर करेंगे span of purlin divided by 60 से related, span of purlin divided by 60। Next, अगर आपके पास सिंगल एंगल यूज कर रहे हैं Roof Truss में, डबल एंगल यूज कर रहे हैं Roof Truss में, channel section, single angle I section, double I section use कर रहे हैं, इनकी स्लेंडरनेस रेशियो कितना होना चाहिए। इसी के साथ steel design हमारा संपन्न होता है। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई, आपने इतनी मेहनत की कि steel design ये हमारा सब्जेक्ट कवर हो गया है। इसके बाद शुरू करेंगे नया सब्जेक्ट। लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं कि नेक्स्ट सब्जेक्ट कौन सा होगा। साथ ही साथ में आप अपने वैल्यूएबल इनपुट, वैल्यूएबल फीडबैक बताना न भूलें कि हम हमारी इस लर्निंग की जो जर्नी है, हमारी तैयारी का ये जो रास्ता है, इसको और बेहतर कैसे बना सकते हैं। आपके जो भी कीमती सुझाव हों, फीडबैक, कंप्लेंट, कुछ भी है, जो भी scope for improvement, they are always welcome. नीचे लाइव सेशन खत्म होने के बाद कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं। मेरा नाम है Sandeep Jyani और अगर आप हमारा pre to main civil engineering complete course पढ़ना चाहते हैं, ऐप के ऊपर ये भी चल रहा है जिसमें प्री टू मेन सब कुछ कवर करके हम चल रहे हैं। एक एक वो पॉइंट जहाँ से किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछ सकता है, चाहे प्री में चाहे मेंस में, सारे केसेस बना के हम कर रहे हैं। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको अपनी ऐप का लिंक मिल जाएगा, या फिर प्ले स्टोर पे आप Sandeep Jyani से नाम से सर्च करेंगे तो भी आपको ऐप मिल जाएगी। डाउनलोड करेंगे, वहाँ पे ये कोर्स दिखेगा pre to main civil engineering का। उस कोर्स पे जाना है आपको, व्यू डिटेल्स देख सकते हैं आप उसकी जानकारियाँ। साथ ही साथ में वहाँ पे अप्लाई कूपन कोड का ऑप्शन मिलेगा आपको, उसमें आप यूज़ कर सकते हैं NEWSTART, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ मिलता है। साथ ही साथ में इस कोर्स के अंदर प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी सेशंस हैं वो सारे एक्सेस कर सकते हैं। उनसे रिलेटेड नोट्स आपको मिलेंगे, हर class specific class specific folders होंगे कि हाँ सब्जेक्ट कौन सा पढ़ना है, फिर उस सब्जेक्ट में जाएंगे तो उस सब्जेक्ट के अंदर कौन सा चैप्टर पढ़ना है, फिर उस चैप्टर में जाएंगे तो उस चैप्टर की अलग अलग सेशंस और उनके अलग अलग नोट्स जो हैं वो भी आपको मिल जाएंगे, चैप्टर वाइज क्लास वाइज भी। तो कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होगी कि कौन सी क्लास कब हुई थी और किस सेशन के नोट्स कहाँ हैं, सब कुछ आपको प्रॉपरली अरेंज्ड मैनर में मिलेंगे। इसके अलावा जो भी हमारे टेस्ट सीरीज, प्रैक्टिस सेशंस या फिर जो मिस्टेक रिमूवल सेशंस कह लीजिए या फिर ये कह लीजिए एनहेंसमेंट सेशंस होंगे, सब प्रकार के सेशंस जो भी आपको एग्जाम की तैयारी के लिए चाहिए वो आपको इसी कोर्स के अंदर मिल जाएंगे। Okay, thank you so much, see you again in next session. अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस सेशन को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, ऐसे दोस्त जो कि किसी पेड कोर्स को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उनके साथ भी शेयर कर सकते हैं, वो यूट्यूब के ऊपर सारा कोर्स पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ में अगर आपको लगता है कि आप पेड कोर्स में पढ़ना चाहते हैं और कोई प्रॉब्लम है, कुछ भी ऐसा है, तो आप ईमेल कर सकते हैं S S R J Y A N I. आपको शुरू में जो मेल आईडीज़ बताई थी इन पे आप मेल कर सकते हैं। जो भी आपकी प्रॉब्लम है, इशू है, कोई अगर जेन्युइन आपका इशू है तो वो डेफिनेटली टीम कंसीडर करेगी उसको। तो इस मेल आईडी पे आप मेल कर सकते हैं अपनी डिटेल्स के साथ। आपका ऐप के ऊपर registered phone number, email ID कौन सा है, क्या प्रॉब्लम है, और आपका एक photo ID proof obviously valid करने, वैलिडेट करने के लिए कि हाँ कोई जेन्युइन पर्सन ही ये लिख रहा है, तो वो आपको सेंड करना है। जो भी बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन होगा आपके लिए वो भी किया जाएगा। Thank you so much, see you again in next session, take care, bye bye.